हेलो फ्रेंड्स देख सकते हैं कि आप लोग घर डिमांड पे मैंने दूसरा पायल लिया है और वैसे ये वाला पायल चांदी का नहीं है आर्टिफिशियल है और इसको मैंने लिया है 130 रुपे में जो कि दो से तीन महिने तक चलेंगे ऐसा कहके मुझे मिला है और इसकी आवाज भी अच्छी है मतलब ज्यादा कम भी नहीं है और मुझे काफी सुन्दर लगा वैसे जो लोग चांदी का पायल नहीं पहनना पसंद करते हैं या बजट में नहीं रहता तो इस टा पायल है जो कि आजकल अमीर और गरीब सभी पहनते हैं तो ये वाला पायल मुझे काफी अच्छा लगा सिम्पल और जैसे चुबने वाला नहीं है इसको डेली भी कोई भी यूज कर सकता है और मेरे सब्सक्राइबर जो वीडियो हमेसा देखते वो तो समझी रहूं कि आप ये आर्टिफिशल पायल है देख सकते कि इसमें घूंगरू लगा हुआ है इसमें घूंगरू है देखिए दो है जिसका मुह इस तरह से खुला हुआ है फिर भी बहुत अच्छी छनकार है इसकी घूंगरू की आवाज देखिए एक घूंगरू की आवाज ही बहुत अच् अच्छा है इसका आवाज और अगर आप लोग हमें सापायल का कलेक्शन देखते हूं तो आपको पता होगा कि यह डिजाइन पहले भी आ चुके हैं आप बहुत जगद देखे भी होंगे तो मेरे पास नहीं था इस टाइप का डिजाइन तो मैं सोची चलो यह सिंपल भी है और जैसे मैं जो डिजाइन लगाती हूं आलता का तो आलते की डिजाइन में मैं जब भी कोई डिजाइन लगाती हूं तो वो क्या होता है कि मेरे बड़े वाले पायल से थोड़ा सा छिप जाता है एडियों की तरप से पीछे से और साइड पतले से भी इसलिए मैंने थोडा सा पतला बाल ले लिया अर्टिफिशल में कि जो भी में डीजाइन लगाऊंगी तो वो पूरा अच्छा से पता चल सके हैं तो इसलिए मैंने यह वाला लिया है इतना पतला सा और सारे बड़े ही पाईल उसे आप रहे अपडेट इस पायल को मैं पहन के दिखाती हूँ कि यह कैसा लग रहा है मेरे पैरों पे अभी मेरे पैर में आलता नहीं है तो इसके साथ आलता वाला डिजाइन मैं डालूंगी तो आप तो जानते ही हैं जो बड़े सब्सक्राइबर हैं कंटिन्यू कि मैं हमे किसी न किसी संडे को मैं यह वाली पायल पहन के और आलता का डिजाइन लगा के आपको जरूर दिखाऊंगी तो यह वाली पायल आपको कैसी लगी मुझे जरूर कमेंट में बताइएगा एक सो तीस रुपए में है तो देख सकते हैं जैसा की कैसा लग रहा है इधर या इसको इधर भी ऐसे रख सकते हैं ऐसे कोई देखता है तो इसको इधर रखना चाहिए क्योंकि इधर से बाया और दाया जो होता है तो लोग इधर से ज़्यादा देखते हैं क्योंकि इधर तो पैर सटा हुआ रहता है तो देखिए घुंगरू भी इधर ही से ज़्यादा अच्छा लगता है वैसे आपकी पसंद कि आप किस और रखना चाहते हैं अपने घुंगरू को या अपने डिजाइन को आप चाहे तो इस तरह से भी अपने पैरों को रख सकते हैं मतलब डिजाइन कहीं भी आपको जहां भी पसंद हो देखिए इसको मैं पाइल की छनकार भी आपको बजा के सुना दूंगी यह वाली पाइल अभी छोटी है पहंते पहंते थोड़ा सा बढ़ा भी हो जाता है तो इसमें दो दो चाहर ही होनी है इसको कम चंकार पसंद है वो लोगों के लिए पाइल बहुत अच्छा है तो वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिजेगा और लाइक शेयर और कमेंट जरूर कर लेगा मिलेंगे अब अगले वीडियो में